Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, एक बार फिर से RAKESH JHUNJHUNWALA जी ने एक छोटी सी कंपनी पे दाव रखा है। कंपनी का वैल्यूएशन तो मार्केट अच्छा खासा है, लेकिन अगर स्टॉक का प्राइस देखें तो मात्र एक सौ पच्चीस रुपये के आसपास है। ठीक है, वो एक ज़माने में दो सौ अस्सी तक भी गया था, लेकिन फिर से वो नीचे आया और स्टॉक पे आप RAKESH JHUNJHUNWALA जी ने दाव रखा। तो इस प्रकार का प्लान क्यों किया वो पता नहीं चला। देखिए, पता है ना आपको कि हर क्वार्टर एंड के बाद अपनी स्टेक हेर फेर करते हैं, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस हमें पता चलता है क्वार्टरली रिजल्ट देख के, जो हम आप लोगों को हर वीडियो में बताते हैं। इस वीडियो में भी बताने वाले हैं कि वो कंपनी का फाइनेंशियल कंडीशन क्या है। तो चलिए फटाक से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम बोलेंगे आप लोगों को कि नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए जो स्विंग ट्रेड का स्टॉक है, जो Profit guru की क्लास चैनल पे अपडेट कर दिया गया है वीडियो, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। वो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को फुल्ली तरीके से देखिएगा। आप लोगों की जो ट्रेडिंग स्किल है उसको काफ़ी मजबूत कर सकता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत टेक्निकल नॉलेज आप लोगों को बताया गया है। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं डायरेक्टली अब सबसे पहले उस कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न उसमें दिखाते हैं RAKESH JHUNJHUNWALA जी का नाम कहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर आपको कंपनी का नाम दिखेगा, शेयर होल्डिंग दिखेंगे, ठीक है, प्राइस नहीं दिखता क्योंकि प्राइस बताया नहीं जाता है सामने, ठीक है, कितने परसेंटेज यहाँ पर स्टेक उठाए यहाँ पर ये बताया जाएगा, यहाँ क्वांटिटी, ठीक है, यहाँ भी क्वांटिटी, और यहाँ पर कितने शेयर होल्डर है ये बताया जाएगा और शेयर होल्डर का नाम बताया जाएगा। तो हम ढूंढते हैं यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हो एल आई सी का भी स्टेक है इसमें, ठीक है, life insurance corporation of India एक इन्वेस्टर है, और करीबन अगर देखें तो तीन करोड़ अड़तालीस लाख दोस्तों इस, इस प्रकार से ही, सॉरी दोस्तों ये तीन करोड़ नहीं है, ये चौंतीस करोड़ इक्यासी लाख एक सौ सैंतीस क्वांटिटी है लगभग। एल आई सी इसमें ना दोस्तों आठ दशमलव तिरतालीस परसेंट का स्टेक होल्ड करता है, ठीक है, मतलब बहुत बड़ा दोस्तों यहाँ पर एल आई सी का स्टेक है, ठीक है। नीचे और देखते हैं, नीचे हाँ ये देखिए हमें जो मेन चीज़ें जैसे RAKESH JHUNJHUNWALA जी का नाम वो हमें देखने को मिल गया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो इंडिविजुअल इन्वेस्टर है, करीबन अगर आप देखें तो इनके पास भी बहुत खतरनाक स्टेक है दोस्तों, पाँच करोड़ पचहत्तर लाख क्वांटिटी, पाँच करोड़ पचहत्तर लाख क्वांटिटी, ठीक है। ये आप बोलोगे कि सर ये मतलब पैसा है, पैसा नहीं है दोस्तों, ये क्वांटिटी है पाँच करोड़ पचहत्तर लाख, जो लगभग अगर देखा जाए ना तो एक दशमलव उनचालीस परसेंट का स्टेक हो रहा है। अगर यहाँ पर मतलब ये मतलब आप देखें तो RAKESH JHUNJHUNWALA जी ने दोस्तों एक सौ पच्चीस गुणित पाँच करोड़ सत्तावन सत, मतलब पाँच करोड़ पिचहत्तर लाख आप कैलकुलेट कर सकते हो, तो बहुत बड़ा फिगर्स निकल के आएगा दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। इतना बड़ा फंड इसमें इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। आपने शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा, आप कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन देखते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो एनएससी बीएससी दोनों पे कंपनी आपको लिस्टेड मिलेगी, ठीक है। कंपनी का मार्केट कैप है दोस्तों बावन हज़ार दो सौ बहत्तर करोड़ का, बहुत ही शानदार। पी अर्निंग रेशियो की अगर मैं बात करता हूँ बारह दशमलव सात का है, ठीक है। रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर मैं बात करता हूँ नौ दशमलव सैंतालीस परसेंट का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ ग्यारह दशमलव तीन परसेंट का है। बुक वैल्यू मात्र एक सौ दस रुपये का। करेंट मार्केट प्राइस आप देख सकते हो बावन बिक का है, बावन बिक का लो दे सकते हो और फेस वैल्यू आप यहाँ पर देख के चल सकते हो। अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी सारी चीज़ें देखने को मिल रही है, फिर भी स्टॉक का प्राइस बहुत नीचे देखने को मिल रहा है। कंपनी के अंदर कुछ अच्छी क्वालिटी देखते हैं क्या देखने को मिल रहा है। कंपनी रिजेक्ट डेट, मतलब कंपनी के ऊपर जो कर्जा है वो कंपनी कम, कम कर रही है, ठीक है। और company deliver good profit growth, मतलब कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बहुत शानदार देखने को मिल रहा है। लास्ट पाँच साल में अगर देखें तो साढ़े चौबीस परसेंट तक की तेजी, ठीक है। ये तो पॉजिटिव हो गया। अब नेगेटिव देखते हैं, company has low return on equity, मतलब दोस्तों लास्ट तीन साल में साढ़े सात परसेंट की मतलब कमी आई है इसके इक्विटी फॉर्म में, ठीक है। लाइबिलिटीज़ भी काफ़ी है कंपनी के ऊपर, ठीक है। Company mind be capitalisation in the interest cost, मतलब इंटरेस्ट कॉस्ट है कंपनी की वो भी काफ़ी ज़्यादा है। प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है दोस्तों लास्ट तीन साल में दस परसेंट कम हुई है, तो ये भी एक हमारे लिए पॉइंट है। तो ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव क्वालिटी आप लोगों को देखने को मिल रही है कंपनी के अंदर। अब हम देखते हैं कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट पे फोकस करते हैं, क्या देखने को मिल रहा है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसको देख के ही दोस्तों जो हेर फेर किया जाता है अपने को, मतलब स्टेक आप लोगों ने देखा होगा, जैसे टाटा मोटर्स मार्च क्वार्टर के रिजल्ट के बाद उन्होंने फिर स्टॉक कम, स्टेक कम किया। इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस इस ए, मतलब रिजल्ट आने से पहले उन्होंने स्टेक को बढ़ा दिया। क्यों? क्योंकि वहाँ पर उनको कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार से इस कंपनी में भी उन्होंने अपनी जो स्टेक है, मतलब पूरी तरीके से स्टेक अभी ही लिए। जून 2018 में आप देख सकते हो कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ था वो 15,908 करोड़, बहुत बड़ा फिगर्स है दोस्तों अगर देखें तो। देखिए यहाँ पर कंपनी के फिगर्स बहुत बड़े देखने को मिल रहे हैं। जून 2019 की मैं बात करता हूँ, यहाँ भी अच्छा खासा था, मतलब यहाँ पर एक मतलब मार्च 2019 ही एक ऐसा था जिसमें काफ़ी हाई कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर सेल्स ग्रोथ बढ़ा। हो सकता है कंपनी को यहाँ पर एक बहुत बड़ा आर्डर मिला हो, फिर उसके बाद सेल्स ग्रोथ थोड़ी सी कम हो गई थी। सेल्स ग्रोथ कम होने के बाद अगर हम देखें कि जो हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट लास्ट के चार क्वार्टर्स है, जैसे पेंडेमिक वाला जून 2020, सितंबर 2020, दिसंबर 2020 और मार्च 2020, चारों क्वार्टर्स में बहुत ही शानदार यहाँ पर इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, आप यहाँ पर देख के चल सकते हो। उसी के साथ साथ अगर मैं ईपीएस आप लोगों को दिखाता हूँ कि कंपनी का ईपीएस क्या है, पहले प्रॉफिट देख लेते हैं। तो प्रॉफिट देख सकते हो कंपनी का प्रॉफिट हर क्वार्टर्स में बहुत शानदार निकल रहा है। यहाँ पर कंपनी को दो क्वार्टर में लॉस भी हुआ था, 2600 करोड़ का भी कंपनी ने एक सिंगल क्वार्टर में प्रॉफिट निकाला है, 1200 करोड़ का लॉस भी हुआ है। और लास्ट तीन क्वार्टर्स की अगर मैं बात करता हूँ, चार क्वार्टर्स की, यहाँ पर लॉस मतलब जून 2020, सितंबर 2020।
दिसंबर 2020 और मार्च 2021। देखिए 3400 करोड़ का प्रॉफिट दोस्तों निकला है एक सिंगल क्वार्टर में, मतलब बहुत ही शानदार है। और इसी के साथ ईपीएस की अगर मैं बात करता हूँ, अर्निंग पर शेयर एक रुपये चौंतीस पैसे, एक रुपये अड़तालीस पैसे, एक रुपये पचपन पैसे, यहाँ पर मतलब बढ़ता जा रहा था, यहाँ पर कम भी हो गया, ठीक है। देन उसके साथ अगर देखें तो क्वार्टर टू क्वार्टर जो ईपीएस है वो आप देख सकते हो लास्ट चार क्वार्टर में कितना खतरनाक देखने को मिल रहा है। देखिए जो प्रॉफिट में भी बढ़ोतरी, मतलब दो रुपये संतानवे पैसे माइनस में चले गया था ईपीएस, फिर ये एक रुपये छः पैसे माइनस प्रॉफिट में आया, तीन रुपये पचपन पैसे फिर प्रॉफिट में आया और आठ रुपये चालीस पैसे अब ये प्रॉफिट में आया हुआ। मतलब इसी कंडीशन के हिसाब से शायद RAKESH JHUNJHUNWALA जी ने इसमें इन्वेस्टमेंट किया कि कंपनी का जो कंडीशन है वो आगे हमें काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस जो पूरे साल भर में अगर कंपेयर करें, ठीक है, तो मार्च 2010 में आप देख सकते हो चालीस करोड़, चालीस करोड़ के आ, मतलब चालीस साढ़े चालीस करोड़ रुपए के समथिंग का कंपनी का सेल्स ग्रोथ था। तिरता ग्यारह में अगर देखें तो तिरतालीस करोड़ का सेल्स, छियालीस करोड़, चौवालीस करोड़ यहाँ पर कम हो गया था। चौदह में फिर छियालीस, फिर पंद्रह में भी छियालीस, सोलह में अड़तीस यहाँ पर कम हो गया था। मार्च में सत्रह में फिर बढ़ गया, अठारह में फिर काफ़ी बढ़ा, उन्नीस में देखिए बहुत बढ़ा। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ मार्च बीस की, तो यहाँ पर कम हुआ था और 21 की फिर बढ़ गया। मतलब अगर देखें तो कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है वो एक है ना जो दायरे में ही मतलब हो रहा है। लेकिन अगर देखें ना जो 11 साल 10 से 21 की अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी बहुत खतरनाक यहाँ पर अपना नंबर शो कर रही है। साथ में नॉन नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूँ तो छः हज़ार आठ सौ इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट, ये प्रॉफिट है ना 4000 लॉस में भी आया है कंपनी को, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, प्रॉफिट इतना लॉस में भी आया है। और अगर मैं लास्ट तीन साल की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर अच्छा खासा कंपनी का इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, मतलब बहुत ही अच्छी खासी बात हमें देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर शेयर होल्डर पैटर्न पर भी नज़र डाल लेते हैं किस प्रकार से प्रमोटर्स है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हो, तो यहाँ पर देख सकते हो ला दिसंबर 2020 से दोस्तों मतलब यहाँ पर प्रमोटर्स ने 10% हिस्सा कम किया है। होगा कुछ रीजन वो हम आगे पता करेंगे। एफआईआई ने स्टेक बढ़ाया है, डीआईआई ने थोड़ा सा स्टेक कम किया है, गवर्नमेंट भी इसमें स्टेक लेके बैठी है और पब्लिक भी इसमें स्टेक लेके, मतलब इतना पब्लिक में स्टेक है। मतलब अगर देखा जाए तो प्रमोटर्स अभी भी पैंसठ परसेंट का हिस्सा यहाँ पर होल्ड करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे लिए एक अच्छी खासी बात है दोस्तों इस कंपनी के अंदर। अब यहाँ पर अगर देखते हैं तो कंपनी का नाम है दोस्तों, आप देख सकते हो steel authority of India limited, ठीक है, स्टील सेक्टर की कंपनी है और ये है ना दोस्तों एक गवर्नमेंट कंपनी है, ठीक है। गवर्नमेंट कंपनी में दोस्तों हिस्सा लिया है RAKESH JHUNJHUNWALA जी ने। अभी क्यों लिया है हम इसको पूरा आप लोगों को क्लियर करते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है बहुत टाइप्स के ये स्टील्स प्रोडक्ट बनाती है, ठीक है। जैसे अगर आप देखें तो यहाँ पर ब-, बताया गया है कि, ठीक है, वो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी तरीके से यहाँ पर डिस्क्लोज किया गया है कि किस किस प्रकार के प्रोडक्ट बनाती है स्टील, मतलब अलग अलग टाइप्स के बनाते हैं। आप पूरा इसका डिटेल्स भी निकाल सकते हो, ठीक है।
अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ दोस्तों steel authority of India limited की, तो यहाँ पर दोस्तों है ना ये जो पूरा स्टेक है ना सेंट्रल गवर्नमेंट का है। देखिए एक और करीबन जितना भी स्टेक है, ठीक है, लगभग पैंसठ परसेंट का, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखें ना तो कितनी क्वांटिटी है, ये क्वांटिटी है दोस्तों दो सौ अड़सठ करोड़ सैंतालीस लाख चौदह हज़ार पाँच सौ पचास क्वांटिटी है, जो पैंसठ परसेंट हो रहा है। इसमें मतलब पूरा गवर्नमेंट का स्टेक है। तो गवर्नमेंट का स्टेक है दोस्तों, कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है और कंपनी काफ़ी कंसोलिडेटेड फेस कर रही है, तो भी RAKESH JHUNJHUNWALA जी ने क्यों यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो देखिए, हाँ सेल का हम परफॉर्मेंस देखते हैं। देखिए एक सौ छब्बीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है, पाँच दिन में अगर देखें तो गिरावट है, एक महीने में देखें तो गिरावट है, छः महीने में देखें तो तेजी है। शायद हो सकता है इस तेजी के पीछे इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया, एक कारण ये हो सकता है। सेकंड कारण ये है कि दोस्तों इसका जो फंडामेंटल कंडीशन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। दो कारण हो गए। और अगर हम ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखें तो देखिए कंपनी मार्केट में बहुत पुरानी है, इसका जो इतिहास का ऑल टाइम का हाई है वो लगभग दोस्तों अगर देखें ना तो दो सौ साठ दो सौ सत्तर रुपये का है। फॉलनेस हमें देखने को मिली थी, यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार आठ में लगभग चौहत्तर रुपये तक ये स्टॉक आ गया था। पूरे मार्केट में जब गिरावट हुई थी रिवर्सल लिया था, लगभग दोस्तों दो सौ, दो सौ बीस रुपये के आसपास तक ये गया था। देन उसके बाद इसके कंटिन्यू गिरावट आई है और उसके बाद से दोस्तों ये स्टॉक कभी भी खड़ा नहीं हुआ, मतलब ये एक लेवल पर आया है अगर देखा जाए, ठीक है। तो यहाँ पर हो सकता है कि दोस्तों जो गवर्नमेंट का प्लान है सभी कंपनियों में से डिसइन्वेस्टमेंट करने का, जैसे आप देख रहे हैं कि बीपीसीएल में से भी वो अपना स्टेक कम कर रही है, ठीक है, उसको प्राइवेटाइजेशन करने जा रही है और बहुत सारी बैंकों को भी करने जा रही है। तो आप लोगों ने देखा होगा जितनी भी गवर्नमेंट कंपनी दोस्तों वो कंसोलिडेट फेस क्यों करती है, इस रेंज में क्यों घूमती है, जैसे एसबीआई Bank हो गया, ठीक है, ओएनजीसी हो गया, बीपीसीएल हो गया, ये सब एक दायरे में ही क्यों ट्रेड कर पाती है? क्योंकि दोस्तों अगर देखा जाए ना तो इनके कॉम्पिटिशन में, इन, इनके कॉम्पिटिशन में जो प्राइवेट कंपनी है ना वो उनका हिस्सा ले जाती है। मतलब आप अगर देखेंगे तो एसबीआई Bank हो गई, अब एसबीआई Bank कैसे रो रो के परफॉर्मेंस करती है, उसकी जो सर्विस है वो बेकार है। इसके बदले में किसी प्राइवेट Bank में अगर आप अकाउंट ओपन करोगे तो आपको वहाँ पर सर्विस अच्छी मिलेगी। तो सामने वाले व्यक्ति को आज की कंडीशन में, आज की दुनिया में क्या होना, फास्ट काम होना, फास्ट, ठीक है, यहाँ पर मतलब अटकन नहीं होना। तो यही दोस्तों सेम इनके साथ भी होता है, इनका धीरा धीरा काम होता है, इनको कोई प्रोजेक्ट भी अगर देता है तो बहुत धीरे, इनके जगह अगर कोई प्राइवेट कंपनी को काम दे तो वहाँ पर तेज़ी से काम होगा। क्यों? वो प्राइवेट कंपनी ये सोचेगी कि मैं जल्दी काम खत्म करके दूसरा कोई काम ढूंढूं, लेकिन ये क्या इसको धीरे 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 करेंगे, जिसके लिए दोस्तों इनका जो रेवेन्यू है वो रेवेन्यू तो कम जनरेट होता है, ठीक है, ऑर्डर जो बुक है वो कमज़ोर होते जाती है, लेकिन दोस्तों खर्चा है ना वो इनका बढ़ते जाता है, ठीक है। तो यही हमें मेन कंडीशन देखने को मिल रही है। खैर गवर्नमेंट के पास एक बड़ा चैलेंजिंग यहाँ पर स्टेक है कि यहाँ पर पैंसठ परसेंट का स्टेक पूरा बेचना पड़ेगा, या अगर मान लीजिए पचास परसेंट भी बेचती गवर्नमेंट तो बहुत मशक्कत करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो अभी बीपीसीएल का जो डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है वो अभी तक नहीं हो पाया है, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए छोटा मोटा अगर स्टेक होता है, जैसे अभी आप लोगों ने देखा होगा आईटीसी, आईटीसी में 20 करोड़ का माल गवर्नमेंट बेच के निकल जाएगी। क्यों? क्योंकि उसमें इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट करके रखा है। कोई नहीं बोलेगा कि आप स्टेक क्यों बेच रहे हैं, आप प्रॉफिट बुक कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। देन उसी के साथ साथ लेकिन ये कंपनी में से अपना स्टेक कम करेगी, कंपनी में से स्टेक कम करेगी, जिसके लिए दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर क्या, यहाँ पर जो मोमेंटम है वो बूस्टअप होते देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर ये फ्यूचर के हिसाब से इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया। अगर देखें ना तो यहाँ पर आप देख सकते हो RAKESH JHUNJHUNWALA buy stake in SAIL PSU steel stock jump two percent, मतलब उस दिन दो परसेंट ये स्टॉक भागा था। तो आप लोग अगर ब्लाइंडली फॉलो करते हो RAKESH JHUNJHUNWALA जी को, तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि जब इसका पूरा डिस इन्वेस्टमेंट हो जाए, गवर्नमेंट इसमें से पूरा हिस्सा बेच दे, तब आप इन्वेस्टमेंट करना, आप अभी इन्वेस्टमेंट मत करिएगा। इससे अच्छा दोस्तों मार्केट में दूसरी प्राइवेट कंपनी है जैसे टाटा स्टील, जेएसडब्ल्यू स्टील, उसमें जाके इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, आप लोगों को वहाँ पर बहुत पैसा मिलेगा। क्यों? क्योंकि उनका बिजनेस करने का मॉडल अलग है, इनका बिजनेस करने का मॉडल अलग है। आप लोगों को पता है कि एक गवर्नमेंट कंपनी का मार्केट में क्या परफॉर्मेंस रहता है और एक प्राइवेट कंपनी का मार्केट में क्या परफॉर्मेंस रहता है, ठीक है। एच डी एफ सी Bank कहाँ है और एस बी आई Bank कहाँ है, आप लोगों को पता है, ठीक है। तो मुझे इसके अलावा आप लोगों को कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी इस स्टॉक से दूर रहिएगा। हाँ, आपको इन्वेस्टमेंट करना हो तो दस बीस सौ क्वांटिटी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, इससे ज़्यादा क्वांटिटी में इन्वेस्टमेंट करने का आप लोगों को कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अब इसमें से पूरा स्टेक कम हो जाएगा गवर्नमेंट का, जब ये एक प्राइवेट कंपनी बन जाएगी, जब हम इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे। क्यों? क्योंकि प्राइवेट कंपनी इसको एक अलग ही तरीके से मार्केट में लीड करेगी, ठीक है। तो ये अपडेट था आप लोगों के लिए। एक स्टॉक भी अच्छा आप लोगों को हमने बताया, आप इसमें स्टडी भी कर सकते हो, आपकी फंडामेंटल जो भी कंडीशन है वो भी आप कर सकते हो, टेक्निकल फंडामेंटल जो भी है वो आप इसमें कर सकते हो। देन उसके बाद ही आप एक अच्छा खासा डिसीजन ले सकते हो, ठीक है। तो ये अपडेट था, ये अपडेट आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।